हमारा अगला सवाल है एक बज पर एक बज कर 20 मिनिट पर दो कांटे के बीच का कौन नापे चलो सबसे पहले हम एक बज़े क्या सिचियोशन होता है वो देख लेते हैं गड़ी में यह सिचियोशन होता है छोटा काटा होता है वो एक पर होता है और बड़ा काटा 12 पर और अभी जैसे जैसे टाइम जाएगा वैसे दोनों के बीच का डिस्टन्स कम होगा हमें यहां पता चलेगा जो बड़ा काटा है वो आगे जाएगा तो यहां पर angle है वह छोटा होता जाता है छोटा हो रहा है या तो बड़ा हो रहा है माप तो यही रहेगा कि हर एक मनीट में सारे 5 degree angle कम होगा अभी एक बज़े यहां जो एंगल बन रहा है वह 30 degree है क्योंकि 12 से एक एक के बीच में जो angle होता है वह 30 degree होता है अभी एक बज़कर 20 मिनिट पर क्या होगा तो 20 मिनिट पास हो रही है तो हमें ये 20 को सारे 5 से मल्टिप्लाई कर देना है तो 110 यानि 110 डिगरी एंगल कम हो रहा है अभी 30 में से अगर आप 110 माइनस करोगे तो वो होगा नहीं क्योंकि 110 ज्यादा है तो होगा क्या पहले कम होते होते 0 हो जाएगा और फिर वो काटा आगे जाएगा तो बढ़ेगा तो उसको हमें क्या करना पड़ेगा 110 में से 30 को माइनस करना पड़ेगा तो 10 में से 30 जाएगा तो 80 डिग्री होगा तो 1 बचकर 20 मिनिट पर जो एंगल बनेगा वो 80 डिग्री बनेगा